नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं सबको अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे एजीपी पब्लिकेशन की ओर से आने वाली शानदार पुस्तक UGC NET JRF paper one solve paper की, जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहले यह पुस्तक हिंदी मीडियम में आता था और अब यह पुस्तक इंग्लिश मीडियम में भी आने लगा है। दोस्तों, जो इंग्लिश मीडियम के जो अभ्यर्थी थे उन्हें बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता था। उन्हें इंग्लिश वर्जन में पुस्तक मार्केट में अवेलेबल नहीं था, लेकिन अब यह एजीपी पब्लिकेशन इंग्लिश वर्जन छापने लगी है। तो चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हिंदी मीडियम का। हिंदी जो प्रश्न पत्र वो कैसा है। अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आपको समझ में आएगी पुस्तक। अगर देखा जाए इनके मुख्य संपादक टीम को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। ये है इनका कंटेक्ट नंबर, आप पुस्तक को ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर टॉपिक वाइज समझाया गया है, जैसे आपको जो टीचिंग एप्टीट्यूड के जो क्वेश्चन हैं आपको कितने सारे पेज में देखने को मिलेंगे। जैसे आपके जो टीचिंग एप्टीट्यूड है उसको सेट नंबर एक में क्वेश्चन पेज नंबर एक में देखने को मिलेगा, रिसर्च के तीनों मिलेंगे। इस प्रकार आप लोग इसे देख सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने इस बार बनाया है। दोस्तों, जो एजीपी टीम की जो खासियत होती है, मैंने यहाँ पे हाईलाइट भी कर रखा है पेन से, उनकी जो व्याख्या होती है काफ़ी ज़्यादा शानदार होती है। उनकी व्याख्या का लेवल ही कुछ अलग होता है, जिससे विद्यार्थियों के क्वेश्चन के डाउट ही सॉल्व हो जाते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, आप लोग देख रहे हैं, तो इस क्वेश्चन के जो नीचे जो व्याख्या दे रखी है वो काफ़ी शानदार है। जैसे मैं एक सॉल्व क्वेश्चन, इसी क्वेश्चन की बात करूँ, एक क्वेश्चन देख, मैथ क्वेश्चन है, आप लोग इसे देख देख सकते हैं। जो आपके कम्युनिकेशन क्वेश्चन कैसे आते हैं, ये सारी चीज़ें इन्होंने अपनी पुस्तक में दे रखी है। चाहे आपकी लॉजिकल रीजनिंग के क्वेश्चन हो, इन्होंने अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। जो एक शानदार क्वेश्चन था, इन्होंने एक अच्छे तरीके से एक्सप्लेन किया है। जैसे इसमें जो क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्राकृतिक ग्रीन हाउस गैसें कौन सी है, ग्रीन हाउस गैसें कौन सी है, तो इन्होंने एक अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर, कर दिया है, एक्सप्लेन किया है दोस्तों। जैसे जो प्राकृतिक गैस है वह कौन सा है, जल वाष्प है, H two O, carbon dioxide, methane, ozone, O three या आपका नाइट्रस ऑक्साइड एन टू। ये कौन से गैस हैं, प्राकृतिक गैस हैं। और इन्होंने शानदार तरीके से अगर क्वेश्चन में अगली बार आप एक पेपर में जो क्वेश्चन अगर बनते हैं मानव निर्मित गैस कौन है, तो आपके क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, आपके हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन्स, पेयर फ्लोरोकार्बन्स और आपके सल्फर हेक्सोफ्लोराइड्स का, ये इस, इस तरीके से इन्होंने क्वेश्चन को शानदार तरीके से सॉल्व किया है। तो इनकी जो व्याख्या होती है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। तो आप लोग देख, देख पा, पाएंगे इस पुस्तक को, काफ़ी अच्छी पुस्तक है ये। अगर हम बात करें टॉपिक बाय टॉपिक इन्होंने शानदार तरीके से एक्सप्लेन किया है पुस्तक में। यह करीबन 300 पेज की किताब है दोस्तों, ये 300 पेज की किताब है, आप लोग इसे देख पाएंगे। दो सौ छियानवे पेज हैं इसमें, मान सकते हैं 300 पेज। और भी इनकी पब्लिकेशन की और भी पुस्तक आती है, आप लोग इसे देख पाएंगे। दोस्तों चलिए अब हम बात कर लेते हैं इसका जो इंग्लिश वर्जन है वो कैसा है। इंग्लिश वर्जन के जो अभ्यर्थी बहुत देर से वीडियो देख रहे थे तो आप लोग इसे देख पाएंगे। किताब काफ़ी ज़्यादा अच्छी किताब है ये, जो इसकी इंग्लिश वर्जन है। इन्होंने शानदार तरीके से यहाँ पर आप लोग अपना देख पाएंगे टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड और आपकी कम्युनिकेशन, मैथमेटिकल रीजनिंग, ये सारी चीज़ें इस इन्होंने कलेक्ट करके रखी है। तो क्वेश्चन इस प्रकार है दोस्तों, और इनका जो व्याख्या किया, जो एक्सप्लेन किया है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों अगर हम बात करें, किताब काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इंग्लिश के जो अभ्यर्थी हैं आप लोग इसे देख सकते हैं, इन्होंने किस तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व किया है। मैं आपको और जूम करके दिखाई दे रहा हूं, तो आप लोग इसे अच्छे से देख सकते हैं। पुस्तक बुक काफ़ी अच्छी है, पॉइंट टू पॉइंट एक्सप्लेन किया गया है, आप लोग जैसे देख पाएंगे। इनकी व्याख्या ही काफ़ी अच्छी रहती है। जो आपके जो, जो नए अभ्यर्थी हैं, जो पहली बार एग्जाम दे रहे हैं, उनके पास समय नहीं है। एक जब आपका एग्जाम पास में होता है तो आप लोग क्या करते हैं, आपको सॉल्व पेपर्स की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। उस वक्त आप क्वेश्चन पढ़ते हैं और क्वेश्चन के नीचे अगर आपको इस, इस प्रकार व्याख्या मिल जाए तो वह काबिल तारीफ हो जाती है। तो यह आपके एग्जाम के व्यू से देखा जाए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप लोग इस पुस्तक का अध्ययन कर सकते हैं दोस्तों। तो जैसे आप लोग देख सकते हैं इन्होंने मैथ में कितने अच्छे क्वेश्चन को सॉल्व किया है, किस तरीके से इन्होंने एक्सप्लेन किया है, ये काफ़ी ता, तारीफ के काम किया है इन्होंने एजीपी टीम ने। दोस्तों पुस्तक काफ़ी अच्छी है, आप लोग इसे देख पाएंगे, क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा, आप लोग स्किप कर देंगे, तो बहुत ही कम समय में आपको बता रहा हूँ। डाटा इंस्पिरेशन आप लोग इसे देख सकते हैं। किताब काफ़ी अच्छी है, दो सौ इकहत्तर पेज की किताब है, दो सौ बहत्तर। ये है इसका इंग्लिश वर्जन और ये है इसका हिंदी वर्जन। सुनने में आ रहा है इन ये लोग बता रहे थे कि हम ये जितने सारे बुक दिख रहे हैं इसका इंग्लिश वर्जन भी आने वाला है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी, ना भी आई होगी तो आप लोग फ्रेंड के नाते कर लीजिएगा। जिंदगी उसकी नहीं जो जिंदगी से घबराते हैं, जिंदगी उसके जो जिंदगी से टकराते हैं। ऑल the best. दिसंबर 2023 के एग्जाम दिसंबर में लगने वाला है, आप उस एग्जाम को फोड़ दीजिए। All the best, best of hard work, no luck, only आप हार्ड वर्क करें और आपका रिजल्ट आपके पास होगा। आप इस पुस्तक का अध्ययन करिए और फिर परिणाम देखिए। धन्यवाद दोस्तों, टेक केयर।